ये class 9th अध्याय एक हमारे आसपास की पदार्थ। तो इसके पहले वाले वीडियो यदि आपने नहीं देखा तो इसको, इसका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूँ, तो आप लोग वहां से जाकर के देख लें। आप लोग प्लेलिस्ट में प्लेलिस्ट में जाइए तो ताकि आप लोग सभी वीडियो जो है सीरियली आपको वहां से मिल सके। तो इसके पहले वाले वीडियो में आपको मैंने दस प्रश्न करवा दिए थे, तो अभी हम लोग शुरू करने वाले हैं यहाँ पर प्रश्न संख्या ग्यारह से, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं अभी हम लोग यहाँ पर एक सीरीज चला रहे हैं ताकि आप लोग का तैयारी बेहतरीन मैं करवा सकूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं अभी हम लोग बहुविकल्पित प्रश्नों को देखने वाले हैं। इसके पहले वाले वीडियो सब नहीं देखे तो देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ठीक है। तो चलिए हम लोग अभी शुरू करते हैं प्रश्न संख्या ग्यारह से लेकर के देखेंगे अभी हम लोग प्रश्न संख्या ग्यारह से हम लोग अभी स्टार्ट करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
है हमारा प्रश्न संख्या ग्यारह, और प्रश्न संख्या ग्यारह यहाँ पर है कि शरबत बनाते समय पानी में चीनी मिलाने पर चीनी पानी में मिल जाता है, यह पदार्थ के कणों के किस गुण को दर्शाता है। देखिए आपके पास क्या है, पानी है, ठीक है, और आपने क्या किया है, पानी में पानी में आपने चीनी घोल दी है, ठीक है। तो पानी जो है अभी हमारे क्या विलायक है और विलय क्या है हमारा चीनी है। तो जो जिसमें घुलता है, ठीक है, जो जिसमें घुलता है वे हमारे क्या कहलाता है, विलायक कहलाता है, और जिसमें जो घुलता है वे हमारा विलय कहलाता है। मतलब कहने का तात्पर्य यह है कि हम लोग पानी में चीनी घोल रहे हैं, ठीक है, तो घोल क्या रहे हैं, चीनी, तो चीनी हमारी क्या विलय है, और किसमें घोल रहे हैं, किसमें घोल रहे हैं, पानी में, तो पानी हमारा विलायक है। अच्छा खैर यहाँ पर विलय विलायक के बारे में अभी हमें नहीं जानना है। अभी यहाँ पर है हमारा कि शरबत बनाते समय पानी में हमने क्या घोले, चीनी घोले, ठीक है। तो आखिर चीनी जो है पानी के साथ घोल करके शरबत जो बनाया, यह पदार्थ के कणों के किस गुण को दर्शाता है, यह आपको बताना है। समझ में आ गया आपको। देखिए एक हमने इसी प्रकार के कुछ क्वेश्चन था जो कि हमने क्वेश्चन नंबर सेवन में आपको मैंने बताया था कि अगरबत्ती की सुगंध आपको दूर से ही मिलती है, इससे पदार्थ के कण के किस गुण का पता चलता है। तो यहाँ पर आपको मैंने बताया था कि पदार्थ के कण निरंतर गतिशील होते हैं, यह गुण हमें पता चलता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है चीनी, पानी में चीनी घुल जा रही है, इससे कौन सा गुण का पता चलता है, कौन सा गुण को दर्शाता है, तो इससे हमारा पदार्थ के कणों के बीच रिक्त स्थान होती है, इस गुण को दर्शाता है। तो यहाँ पर ऑप्शन कौन सा हो जाएगी, ऑप्शन ए जो है वे हमारे क्या हो जाएगी, बिल्कुल सही हो जाएगी। देखिए ऐसे यहाँ पर पदार्थ के कणों की विशेषता यहाँ पर सभी हमारा सही है, ठीक है। पदार्थ के कण गतिशील होते हैं, ये भी हमारा सही है। पदार्थ के कण एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, ये भी हमारा सही है। इनमें से सभी जो है वे होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर जो है वे हमारा क्या कहा गया है, यहाँ पर कहा गया कि यह पदार्थ के कणों की किस गुण को दर्शाता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ज़्यादा सटीकता के अनुसार हम लोग कहें तो पदार्थ के कणों के बीच रिक्त स्थान होती है, जिस कारण से यह क्या होती है, हमारा पानी में जो है चीनी हमारी घुलती है, ठीक है। तो इस प्रकार से क्वेश्चन नंबर इलेवन का हमारा ए हमारा पढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ को, ठीक है। तो इसी प्रकार से आपको मैं अच्छे तरीके से तैयारी करवाऊंगा। तो आपको क्या करना है, आपको पहले वीडियो देख लेना है पूरा, उसके बाद वीडियो देखने के बाद आप इन सभी प्रश्नों को अपने कॉपी में लिख लेंगे, ठीक है। और अपने सहपाठियों को, अपने सखा सखी को भी आप इस वीडियो को शेयर करेंगे ताकि वे इस चैनल के साथ जुड़ सके और अपनी पढ़ाई अच्छी तरीका से कर सके। देखिए आपको मैं इतनी अच्छी तरीका से बताता हूँ, है ना। तो अभी मैं आपको सभी तैयारी करवाऊंगा। अभी मैं टर्म टर्म वन का स्टार्ट किया हूँ, फिर टर्म टू का भी स्टार्ट में करूँगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग फटाफट से देर ना करते हुए शुरू करते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में आगे बढ़ते हैं। तो ये है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, यानी कि बारह नंबर प्रश्न। बारह नंबर प्रश्न यहाँ पर है कि दिए गए चित्र में पदार्थ के किस अवस्था के कणों को दिखाया दिखाया गया है। देखिए यहाँ पर हमने एक चित्र बनाया है, ठीक है। आपको बताना है कि इस चित्र में जो पदार्थ के कण जो है वे हमारे किस अवस्था को दर्शाता है। आखिर ये जो है कितने कितने अवस्था है, तीन अवस्था, कौन कौन से, ठोस, द्रव, गैस, ठीक है। तो यहाँ पर ये पार्टिकल्स जो है बिल्कुल हमारे क्या है, सटा हुआ है और इसमें थोड़ा थोड़ा करके हमारे रिक्त स्थान जो ब्लैक वाला जो है ना रिक्त स्थान है मानिए, ठीक है, तो वे हमारे रिक्त स्थान क्या है यहाँ पर दिख रहा है और ये व्हाइट व्हाइट जो दिख रहा है ये हमारा पार्टिकल्स है जो कि बिल्कुल क्या है आपस में सटा हुआ है, ठीक है। ऐसे आप लोग समझिए। तो आपको बताना है कि यहाँ पर ये जो है वे हमारे किस अवस्था को दर्शाएगा, तो ये हमारे ठोस अवस्था को दर्शाएगा। कारण क्या है ठोस अवस्था को दर्शाने का? कारण यह है कि इसके पार्टिकल्स क्या होते हैं, बहुत ज़्यादा नज़दीक होते हैं, इसके अंतराण्विक बल जो है प्रबल होती है और इसके बीच रिक्त स्थान कम होती है, जिस कारण से इसके पार्टिकल्स जो है गति नहीं कर पाती है, ठीक है। गति करती है लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं, ठीक है। जैसे कि आपको मैं यहाँ पर बताऊँ, चलिए आपको मैं दूसरे पेन से यहाँ पर बताता हूँ। जैसे कि ये हमारे देखिए हम लोग द्रव के पार्टिकल्स बता रहे हैं, ठीक है। तो द्रव के पार्टिकल्स देखिए हमारे क्या है, दूर दूर में है, द्रव के पार्टिकल्स कहाँ है, दूर दूर में है, ठीक है। तो इस प्रकार से क्या होता है, द्रव के पार्टिकल्स होते हैं जो कि हमारा थोड़ा दूर दूर में होता है, जिस कारण से इसके रिक्त स्थान क्या होते हैं, ज़्यादा होते हैं, और रिक्त स्थान ज़्यादा होने के कारण ये पार्टिकल्स जो है ज़्यादा गतिशील होते हैं, ठीक है। यदि हम लोग गैस के पार्टिकल्स देखें तो गैस के पार्टिकल्स बहुत ज़्यादा दूर दूर होते हैं, जिस कारण से ये जो है और भी ज़्यादा गतिशील है, ठीक है। लेकिन ठोस के पार्टिकल्स क्या है, बहुत नज़दीक होने के कारण इसकी गति जो है बहुत ज़्यादा धीमे होती है और रिक्त स्थान कम है, इस कारण से जो है, इस कारण से ये हमारे यहाँ पर क्या ठोस अवस्था को दर्शा रही है, ठीक है। यानी कि इधर हमारी क्या हो जाएगी, ऑप्शन ए जो है हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। तो आपको मैंने यहाँ पर बहुत कुछ बता दिया है ना, एक ही प्रश्न में यहाँ पर बहुत सारा एमसीक्यू बनेगा जो कि आपको मैंने अच्छी तरीके से समझाया। अब आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर तेरह नंबर प्रश्न को, ठीक है। प्रश्न संख्या तेरह यहाँ पर देखिए क्या बोला गया, निम्नांकित में द्रव अवस्था में कौन निश्चित है, ठीक है। देखिए द्रव अवस्था हमारी तीन अवस्था होती है, ठोस, द्रव, गैस, ठीक है। द्रव अवस्था में क्या होती है, द्रव अवस्था में जो हमारा आयतन जो है हमारी निश्चित होती है, लेकिन आकार जो है अनिश्चित होती है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बोले, क्या निश्चित होती है, क्या निश्चित होती है ये बताना है, ठीक है। देखिए हमारी आयतन जो है हमारी क्या होती है, द्रव में निश्चित होती है, ठीक है। और गैस में जो है आयतन और आकार दोनों अनिश्चित होती है, और ठोस में हमारा दोनों निश्चित होता है, आयतन और आकार दोनों क्या होते हैं, निश्चित होती है। और द्रव में क्या होता है, द्रव में हमारा आयतन जो है वह निश्चित होता है, लेकिन आकार अनिश्चित होता है, ठीक है। तो देखिए तो यहाँ पर निम्नांकित में द्रव अवस्था में कौन निश्चित है, तो निश्चित हमारी क्या होगी, आयतन, आयतन हमारी क्या होती है, निश्चित होती है और आकार अनिश्चित होती है, ठीक है। तो चलिए इसी प्रकार के एक हमारे नीचे वाला क्वेश्चन चौदह नंबर क्वेश्चन है, जो कि हमारे यहाँ पर निम्नांकित में द्रव अवस्था में कौन अनिश्चित होता है, ठीक है। अभी मैंने बताया द्रव अवस्था में कौन अनिश्चित होता है, द्रव अवस्था में जो है वे हमारा आकार जो है वे हमारे क्या होती है, अनिश्चित होती है। क्योंकि देखिए यहाँ पर ऑप्शन आप लोग पढ़िए और बी वाला ऑप्शन जो है हमारा बिल्कुल सही होगा, क्योंकि जैसे कि हमारे पास जैसे पानी है, ठीक है, पानी तो द्रव अवस्था में पानी है, दूध है, ये सब चीज़ है, तो इसको आप लोग जिस पात्र में रखेंगे उस पात्र का आकार ले लेगा, है ना, समझ में आ रहा है आपको। तो इस प्रकार से इसके क्या है, आकार अनिश्चित है। जैसे कि आप लोग इसे फर्श में गिरा दे तो वे हमारे इसकी फर्श का आकार जो है लेने लगेगा, यदि हम लोग किसी दूसरे पात्र में रखें तो उस पात्र का हमारा आकार ले लेगा। तो आकार क्या होता है इसकी अनिश्चित होती है, फिक्स नहीं होती, ठीक है। तो द्रवावस्था की क्या होगी, आकार जो है निश्चित होती है, यानी कि हमारा बी वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग, प्रश्न संख्या पंद्रह को। और पंद्रह नंबर प्रश्न यहाँ पर देखिए बोला गया है कि किस अवस्था में अणुओं की ऊर्जा अधिक अधिकतम होती है। देखिए अणुओं की ऊर्जा, ऊर्जा मतलब क्या होती है कि उसके पार्टिकल्स जो ज़्यादा हमारे गति करते हैं, तो किस अवस्था में होगी, ठीक है, कौन से कितने अवस्था होते हैं, तीन अवस्था, ठोस द्रव गैस, ठीक है, पदार्थ के तीन अवस्था, ठोस द्रव गैस, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर बताना है कि ऊर्जा जो है अधिकतम होती है तो किसमें जो है अणुओं की ऊर्जा अधिकतम होगी। देखिए जिसमें रिक्त स्थान ज़्यादा होगी उसमें अणुओं की ऊर्जा अधिकतम होगी, है ना। तो गैस के पार्टिकल्स के बीच रिक्त स्थान क्या होती है, सबसे ज़्यादा होती है, तो इसीलिए इसमें अणुओं की ऊर्जा क्या होगी, सबसे अधिकतम होगी, यानी कि ऑप्शन जो है वो हमारा बिल्कुल क्या होगा, सही होगा, ठीक है। अणुओं की ऊर्जा सबसे कम किसमें होगी, तो सबसे कम हमारा ठोस में होगा, ठीक है। और अणुओं की ऊर्जा सबसे अधिक किसमें होगी, तो गैस में होगी। समझ में आ रहा है आपको। चलिए अब हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं। तो यानी कि पंद्रह नंबर के अंदर हमारा सी वाला ऑप्शन जो है बिल्कुल हमारा सही है। Question number sixteen, sixteen number question आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए बोला गया है कि किस अवस्था में अणुओं की ऊर्जा सबसे कम होती है। तो सबसे कम यानी कि अणुओं की ऊर्जा सबसे कम किसमें होगी, जिसमें हमारे जो अवस्था जो है, पदार्थ की अवस्था जो है, जिसमें हमारे उसके कण जो है बहुत पास पास होंगे, ठीक है। और जब पास पास होंगे तो उसकी गति कम होगी, बहुत कम होगी, इसीलिए उसकी जो अणुओं की ऊर्जा जो है सबसे कम होगी। तो किस अवस्था में अणुओं की ऊर्जा सबसे कम होती है, तो हमारे ठोस अवस्था में अणुओं की ऊर्जा सबसे कम होती है। कारण क्या है आपको मैंने बताया, क्योंकि इसके इसके अणु, अणु को ही पार्टिकल्स, पार्टिकल कहते हैं। तो इनके पार्टिकल, पार्टिकल्स के बीच क्या होती है, रिक्त स्थान सबसे कम होने के कारण इसकी जो हमारा अणुओं की ऊर्जा जो है वे हमारे सबसे कम होती है। और पार्टिकल्स के बीच रिक्त, रिक्त स्थान कम है मतलब उसकी अंतराणुक बल जो है सबसे ज़्यादा प्रबल है, ठीक है। चलिए अंतराणुक बल मतलब सभी पार्टिकल्स को आकर्षित करने का बल जो है उसको अंतराणुक बल यहाँ पर कहेंगे। तो वे वाला हमारी क्या होगी, सबसे प्रबल होती है, इसीलिए यहाँ पर क्या होती है हमारा इसकी ऊर्जा जो है सबसे कम होती है, अणुओं की ऊर्जा सबसे कम। अब हम प्रश्न है सत्रह को देखते हैं। सत्रह नंबर प्रश्न यहाँ पर देख सकते हैं हमारे क्या बोला गया है, बोला गया पदार्थ की किस अवस्था में अंतराणुक बल प्रबल होती है। आपको मैंने अभी भी बताया इसका आंसर कि किस अवस्था में पदार्थ की अंतराणुक बल जो है प्रबल होगी। ऑप्शन ए हमारा ठोस है, ऑप्शन बी द्रव और option C gas, option D हमारा इनमें कोई नहीं। देखिए किस अवस्था में अंतराणुक बल जो है प्रबल होगी। अंतराणुक बल मतलब क्या होती है, अंतराणुक बल मतलब होती है कि पार्टिकल्स जो है उसके आपस में खींचने की बल जो है सबसे ज़्यादा किसमें होगी, तो जिसमें रिक्त स्थान कम है तो उसमें ज़्यादा होगी। जैसे कि हमारे ठोस के पार्टिकल्स के बीच रिक्त स्थान क्या है, बहुत कम है, इसीलिए यहाँ पर जो है उसका अंतराणुक बल जो है सबसे ज़्यादा होगी, ठीक है, सबसे ज़्यादा होगी। और सबसे कम जो अंतराणुक बल किसमें होगी, अंतराणुक बल किसमें होगी, तो सबसे कम, सबसे कम हमारे गैस में होगी, क्योंकि गैस के बीच रिक्त स्थान जो है सबसे ज़्यादा है, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया। तो यहाँ पर ऑप्शन ए जो है हमारे बिल्कुल सही, अंतराणुक बल सबसे प्रबल किसमें होगी, ठोस में होगी। अब अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या अठारह को। अठारह नंबर प्रश्न यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग देखिए अठारह नंबर प्रश्न यहाँ पर बोला गया है, निम्न में किसमें कणों की अधिकतम गति होती है? कि कणों की अधिकतम गति किसमें होगी, यानी कि इसके पार्टिकल्स जो सबसे ज्यादा गति किसमें करेगा, तो सबसे ज्यादा गति हमारी किसमें करेगा, चलिए आपको बता रहे हैं, ए ऑप्शन हमारा ठोस है, बी ऑप्शन हमारा द्रव और सी गैस है और डी जो है वे हमारे क्या, इनमें कोई नहीं। देखिए निम्न में किसमें कणों की अधिकतम गति गति होती है, तो अधिकतम गति किसमें होगी, जिसमें हमारा जो रिक्त स्थान जो है सबसे ज्यादा होगी, ठीक है। तो रिक्त स्थान सबसे ज्यादा किसमें, किस किस पदार्थ के किस पदार्थ में जो है कणों के बीच रिक्त स्थान सबसे ज्यादा है, तो वह हमारी क्या होगी, गैस में होगी। गैस के पार्टिकल्स क्या होते हैं, तो दूर दूर होते हैं, रिक्त स्थान क्या होती है, ज्यादा होती है ठोस द्रव के मुकाबले, ठीक है। तो इस प्रकार से यानी कि इधर हमारे क्या हो जाएगा, गैस जो है बिल्कुल हमारा सही है। निम्न किसमें कणों की ऊर्जा अधिकतम अधिकतम गति होती है, कणों की अधिकतम गति होती है, तो वह हमारी क्या होगी, गैस हो जाएगी। इसके जो कण जो है उसकी सबसे ऊर्जा जो है सबसे अधिक होती है, गति अधिकतम गति होती है इसमें, ठीक है। चलिए अब हम अगला देखते हैं। अगला हमारा प्रश्न क्या है, उन्नीस नंबर। उन्नीस नंबर प्रश्न यहाँ पर बोला गया है कि गैस के कणों के बीच आकर्षण बल होता है। देखिए गैस के कणों के बीच आकर्षण बल क्या होगी, देखिए गैस जो है उसके पार्टिकल्स क्या दूर दूर है, यानी कि इसके आकर्षण बल क्या होगी, कम होगी, है ना। लेकिन ठोस में पार्टिकल्स तो पास पास है और पार्टिकल्स पास रहने के कारण उसके अंत, अंत आकर्षण बल जो है प्रबल होगी, उसी को हम लोग अंतराणिक बल भी कहते हैं, ठीक है। तो गैस के कणों के बीच आकर्षण बल कम, आकर्षण बल होता है, तो गैस के कणों के बीच आकर्षण बल क्या होगी, कम होगी, क्या होगी, कम होगी। यदि यहाँ पर ऑप्शन में सबसे कम लिखा रहता तो वे हम लोग सबसे कम को टिक लगाते, ठीक है। लेकिन यहाँ पर तो सबसे कम कहीं नहीं लिखा हुआ है, कम लिखा हुआ है तो हम लोग कम को टिक लगा देंगे, ठीक है। देखिए क्योंकि यहाँ पर यदि हम लोग पूछते ठोस के ठोस के कणों के बीच आकर्षण बल क्या होती है, तो ठोस के कणों के बीच आकर्षण बल क्या होगी, सबसे अधिक होगी, ठीक है, यानी कि अधिक होगी, सबसे अधिक, अत्यधिक होगी, ठीक है। और हमारा जो द्रव अवस्था में, द्रव में, द्रव में हमारे कणों के बीच आकर्षण बल क्या होगी, उसको ये वाला हमारी क्या होगी, कम हो जाएगी, ठीक है। और सबसे कम किसमें हो जाएगा, गैस में हो जाएगी, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पर लिखा है, या फिर आप लोग ऐसे भी समझ सकते हैं कि गैस के कणों के बीच आकर्षण बल होती है, तो ए ऑप्शन क्या था, अधिक, तो अधिक हमारी किसमें होगी, अधिक तो हमारा द्रव को मान लीजिए, द्रव में क्या होगी, अधिक होगी, अत्यधिक बोला गया है, ठीक है। अत्यधिक आकर्षण बल किसमें होगी, ठोस में, तो ये वाला जो है वह हमारा ठोस के लिए आंसर हो जाएगा, ठोस में होगा ठोस और ठोस, ठीक है। और ये जो है अधिक जो है वह हमारे किसके लिए हो जाएगी, ये हमारे द्रव के लिए हो जाएगा, ठीक है। तो ये द्रव के लिए हो जाएगा और ये कम जो है हमारे गैस के लिए हो जाएगा, यानी कि इधर हमारा गैस जो है हमारा बिल्कुल सही होगा, क्योंकि गैस के लिए यही यहाँ पर बोला गया था गैस, गैस के कणों के बीच आकर्षण बल होती है, तो गैस के कणों के बीच आकर्षण बल क्या होती है, कम होती है, यानी कि इधर हमारा ऑप्शन नंबर बी जो है हमारा बिल्कुल सही है, ठीक है। इस प्रकार से अब हम लोग क्वेश्चन नंबर बीस को देखते हैं, तो बीस नंबर चलिए हम लोग फटाफट से देख लेते हैं। तो ये है हमारा प्रश्न संख्या 20 और 20 नंबर प्रश्न यहाँ पर देखिए बोला गया है गर्म करने पर गैस का आयतन, गर्म करने पर गैस का आयतन क्या होगी, ए ऑप्शन हमारे क्या बढ़ता है, बी ऑप्शन हमारा घटता है, सी ऑप्शन हमारा है अपरिवर्तित रहता है, डी ऑप्शन हमारा है इनमें कोई नहीं। देखिए गैस गर्म करने पर गैस का आयतन क्या हो जाएगा हमारी, आप लोग थोड़ा सोचिए, गैस गर्म करने पर गैस का आयतन क्या हो जाएगा हमारे, बढ़ जाएगी, ठीक है। यदि और ठंडा करने पर गैस का आयतन क्या होगी, संघनित होगा, यानी कि हमारा क्या हो जाएगी, घटेगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। तो बीस नंबर के अंदर हमारा ऑप्शन नंबर ए जो है हमारा बिल्कुल सही है। इस प्रकार से हम लोग अभी इस वीडियो पर इतना ही प्रश्न को रहने देते हैं, और भी बहुत सारे वीडियो आएंगे ताकि मैं आपको अच्छी तरीके से तैयारी करवा सकूँ, ठीक। आप लोग अच्छे से पढ़ने में ध्यान लगाएं, ठीक है। आप लोग अच्छे से पढ़िए ताकि आप लोग का भविष्य क्या हो, उज्जवल हो, ठीक है। चलिए तो आप लोग अच्छे से पढ़िए, आप लोग अपना अपना नाम, अपने परिवार के नाम, अपने गुरुजनों के नाम को ऊंचा उठाइए। तो बस तब अभी इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक बहुत बहुत धन्यवाद।